हेलो एवरीवन, FINALRevision में आपका स्वागत है और मैं हूं Yash. आज हमारे इस सोशल इशू के तीसरे लेक्चर में हम उन संस्थाओं, कानूनों, तंत्रों और निकायों की बात करेंगे जो भारतीय महिलाओं तथा बच्चों की उन्नति और संरक्षण के लिए काम कर रहे हैं। तो यदि आप पहली बार इस चैनल में आ रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि यहाँ सोशल इशू हम पूरा डिस्कस करेंगे। चलिए तो टाइम ना वेस्ट करते हुए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो महिला सशक्तिकरण मुख्यतः तीन कारकों से निर्धारित होता है, उनकी आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक पहचान तथा महत्वता, और ये कारक परस्पर अंतर संबंधित भी हैं। जब ये तीनों कारक एक साथ सुसंगत होकर इस दिशा में कार्य करते हैं तो केवल तभी सही अर्थों में महिला सशक्तिकरण को सुनिश्चित किया जा सकता है। इसलिए महिलाओं का समग्र रूप से सशक्तिकरण सुनिश्चित करने के लिए उनसे संबंधित इन तीन कारकों में प्रभावी समावेशन होना अत्यंत आवश्यक होता है। अब एक महत्वपूर्ण मानव संसाधन के रूप में महिलाओं की महत्वता को संविधान द्वारा भी मान्यता दी गई है, और संविधान के द्वारा केवल महिलाओं को समानता प्रदान नहीं की गई, बल्कि राजनीतिक अधिकारों और निर्णय निर्माण प्रक्रिया में उनकी भागीदारी को सुनिश्चित भी किया गया है। चलिए अब आगे देखते हैं कि महिलाओं के समक्ष ऐसी कौन-कौन सी समस्याएं हैं जिनके कारण वे एक असुरक्षित समूह प्रतीत होती हैं। तो इसमें यदि एस टी, एस सी और ओ बी सी की महिलाओं की बात करें तो इन्हें दोहरे भेदभाव का शिकार होना पड़ता है। इनके अलावा हिंसा, यौन दुर्व्यवहार, दुर्व्यापार, बलात्कार तथा किशोरियों के संबंध में बाल विवाह, दुर्व्यापार, तेजाब हमले, दहेज हत्या और पुत्र प्राप्ति न होने पर प्रताड़ना आदि जैसे मामले इस समूह की एक बहुत बड़ी समस्या है। तो इन सारी समस्याओं से निपटने के लिए कौन-कौन से संवैधानिक और विधिक प्रावधान हैं उनकी बात करते हैं। तो संविधान में सकारात्मक विभेद या आरक्षण की नीति का प्रावधान किया गया है। साथ ही विभिन्न कानूनों का, विकास नीतियों का, योजनाओं का और कार्यक्रमों का निर्माण महिलाओं के अनुसार ही किया जाता है। इसके अलावा भारत ने convention on elimination of all form of discrimination 1993 के कन्वेंशन पर साइन भी किए हैं। अब अन्य संवैधानिक प्रावधानों की बात करें तो आर्टिकल 14 में विधि के समक्ष समानता की बात की गई है। तो आर्टिकल 15 का क्लॉज 3 कहता है कि राज्य महिलाओं एवं बच्चों के पक्ष में विशेष प्रावधान कर सकता है। आर्टिकल 16 का क्लॉज 1 इन्हें किसी भी पद पर नियोजन या नियुक्ति के लिए अवसर की समानता प्रदान करता है। तो वहीं आर्टिकल 39 पुरुष और स्त्री सभी नागरिकों को समान रूप से आजीविका के पर्याप्त साधन प्राप्त करने का अधिकार देता है। आगे आर्टिकल 39 के ही क्लॉज ए में आर्थिक और किसी अन्य निर्योग्यता से पीड़ित नागरिकों के लिए निःशुल्क विधिक सहायता की व्यवस्था भी की गई है।
फिर आगे आर्टिकल 42 के अनुसार राज्य काम की न्यायसंगत और मानवोचित दशाओं को सुनिश्चित करने के लिए और प्रसूति सहायता के लिए उपबंध करेगा। आर्टिकल 46 में राज्य के द्वारा जनता के दुर्बल वर्गों, विशिष्ट रूप से एस सी एस टी के शिक्षा और अर्थ संबंधी हितों की विशेष सावधानी से अभिवृद्धि करेगा और सामाजिक अन्याय तथा सभी प्रकार के शोषण से उनकी रक्षा करेगा। फिर आता है आर्टिकल 47 जो पोषाहार स्तर और जीवन स्तर को ऊंचा रखने के लिए लोक स्वास्थ्य सुधार करने के राज्य के कर्तव्य को बताता है। इसके अलावा भी आर्टिकल 51 ए में मौलिक कर्तव्यों के अंतर्गत कहा गया है कि भारत का प्रत्येक नागरिक ऐसी प्रथाओं का त्याग करेगा जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध है। अब आगे आर्टिकल 243 के क्लॉज डी में पंचायत के प्रत्यक्ष चुनाव द्वारा भरे जाने वाले स्थानों में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटों का आरक्षण रखा गया है और साथ ही अध्यक्षों के पदों की कुल संख्या के कम से कम एक तिहाई पद भी स्त्रियों के लिए आरक्षित हैं। और इसी तरह आर्टिकल 243 टी में नगर पालिकाओं के प्रत्यक्ष निर्वाचन के पदों में और अध्यक्ष पदों में भी महिलाओं के लिए एक तिहाई पदों का आरक्षण है। चलिए अब आगे बात करते हैं विशाखा गाइडलाइंस या विशाखा दिशा निर्देशों के बारे में, जो कि यौन उत्पीड़न से संबंधित गाइडलाइंस है। विशाखा गाइडलाइंस के तहत यौन उत्पीड़न में कुछ इस तरह की गतिविधियां शामिल होती हैं कि शारीरिक संपर्क बनाना या इसका प्रयास करना, यौन संबंध की मांग या अनुरोध करना, यौन टिप्पणी करना, अश्लील फिल्म दिखाना, शारीरिक, मौखिक या अन्य प्रकार से कोई अशिष्ट कार्य करना, ये सभी कार्य यौन उत्पीड़न के अंतर्गत आते हैं। अब इसी संबंध में विशाखा गाइडलाइन कहती है कि शिकायत समाधान के समय पीड़ित या गवाह को शोषण या भेदभाव से परेशान नहीं किया जाना चाहिए, उपयुक्त शिकायत तंत्र का गठन किया जाना चाहिए, एक शिकायत समिति का गठन हो जो परामर्शदात्री और अन्य सहायक कार्य करे तथा सरकारी विभागों में शिकायत व कार्यवाही की वार्षिक रिपोर्ट भी जारी करे और इस समिति में कम से कम आधी सदस्य महिलाएं होनी चाहिए। आगे विशाखा गाइडलाइन कहती है कि महिला कर्मचारियों को उनके अधिकार के बारे में बताएं, क्योंकि कार्यस्थल पर महिलाओं को बहुत सी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, जैसे समान व्यवहार ना होना, समान वेतन ना होना, गर्भवती स्त्रियों से भेदभाव, कार्यस्थल पर यौन दुर्व्यवहार का होना और बच्चों के लिए क्रेचर व चाइल्ड केयर टेकर का ना होना। तो इसीलिए विशाखा गाइडलाइन में महिला कर्मचारियों को अधिकार के बारे में जानकारी देने की बात की गई है। आगे यह गाइडलाइन केंद्र व राज्य सरकार को महिलाओं के लिए उपयुक्त विधायन की भी बात करती है। तो ये सारी बातें थी विशाखा गाइडलाइन के बारे में।
अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न रोकथाम प्रतिषेध और निवारण अधिनियम 2013 के बारे में। तो इस अधिनियम के अंतर्गत धमकी देना, स्वास्थ्य और सुरक्षा के प्रतिकूल वातावरण उत्पन्न करने का प्रयास करना, ये सभी कार्य यौन उत्पीड़न माने जाते हैं। और इस अधिनियम के अंतर्गत उन महिलाओं को रखा जाता है जो निजी या सरकारी क्षेत्र, संगठित या असंगठित क्षेत्र, ग्राहक, खरीदार, घरेलू कामगार आदि श्रेणी में आती हैं। अब इस अधिनियम के अंतर्गत किसी भी वर्क प्लेस में यदि 10 से अधिक सदस्य हैं तो वहाँ इंटरनल कंप्लेंट कमेटी बनेगी जिसके चार सदस्य होंगे, जिसमें एक महिला सदस्य के रूप में होगी और दो कानूनी जानकार और एक सदस्य किसी एनजीओ से होगा। अब इस कमेटी के साथ ही एक और लोकल कंप्लेंट कमेटी बनेगी जिसमें पाँच सदस्य होंगे। इसकी अध्यक्ष जानकार महिला होगी। एक सदस्य किसी नगर पालिका, प्रखंड या ब्लॉक, तालुका, तहसील आदि में कार्य करने वाली महिला होगी। इसके अलावा दो सदस्यों में से कम से कम एक महिला महिला मुद्दों के प्रति प्रतिबद्ध एनजीओ से जुड़ी होगी और यह सदस्य ऐसा व्यक्ति भी हो सकता है जो यौन उत्पीड़न संबंधी मामलों से परिचित हो और दो नामांकित सदस्यों में से कम से कम एक विधि या कानून के जानकार हों। इसके अलावा सामाजिक कल्याण या महिला और बाल विकास से जुड़ा अधिकारी पदेन सदस्य होगा। अब इन समितियों के बारे में जानने के बाद इस अधिनियम की यदि बात करें तो यौन उत्पीड़न की शिकायत तीन महीने की समय सीमा में दर्ज की जा सकती है और यदि महिला यह साबित कर देती है कि मुश्किल परिस्थितियों के कारण वह निश्चित समय सीमा में शिकायत नहीं कर सकती तो शिकायत की इस समय सीमा को आगे तीन माह के लिए भी बढ़ाया जा सकता है। अब शिकायत दर्ज होने के बाद समिति के लिए यह अनिवार्य हो जाता है कि वह नब्बे दिनों के अंदर जाँच पूरी करे और जाँच पूरी कर लेने के बाद वह अपनी रिपोर्ट नियोक्ता या जिला अधिकारी को सौंपता है और जिला अधिकारी को भी उस रिपोर्ट में कार्यवाही साठ दिनों के अंदर ही करनी होती है। अब यदि शिकायत के संबंध में नियोक्ता या अधिकारी अपने कर्तव्यों का उल्लंघन करते हैं तो उन पर पचास हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया जाता है और बार बार कर्तव्यों के उल्लंघन पर जुर्माने की राशि दो गुनी करते हुए उनका लाइसेंस रद्द भी किया जा सकता है। अब इस अधिनियम में यदि दुर्भावनापूर्ण या मिथ्या शिकायत की गई है तो इन मामलों में सेवा शर्त कानून के अनुसार दंड का प्रावधान भी रखा गया है। तो ये सारी बातें थी कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न रोकथाम, प्रतिषेध और निवारण अधिनियम 2013 के बारे में। इस एक्ट के जितने भी प्रावधान हैं, उन्हें प्रभावी बनाने के लिए महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा सेक्सुअल हैरेसमेंट इलेक्ट्रॉनिक बॉक्स या सी बॉक्स का निर्माण किया गया है, जो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम में शिकायतों को दर्ज करता है।
चलिए अब अगले अधिनियम की बात करते हैं, जो है आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2013 या the criminal law amendment act 2013। इस संशोधन के माध्यम से भारतीय दंड संहिता आईपीसी, आपराधिक प्रक्रिया संहिता 1973, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 और लैंगिक शोषण से बच्चों का संरक्षण अधिनियम 2012, इन सभी में संशोधन किया गया था। और अमेंडमेंट के तहत बलात्कार के केस में 20 साल की कड़ी सजा और पुनः अपराध करने पर मौत की सजा, पीड़िता की मौत होने पर मृत्युदंड और तेजाब हमले के मामले में 10 वर्ष की सजा का प्रावधान किया गया। इनके अलावा यह बात भी कही गई कि सभी अस्पताल प्राथमिक चिकित्सकीय सहायता और निःशुल्क उपचार उपलब्ध कराएंगे। अगला अधिनियम आता है मातृत्व लाभ संशोधन विधेयक 2017। इसके माध्यम से मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 में संशोधन किया गया और अब अधिनियम के अनुसार ऐसे संस्थान जिसमें 10 या 10 से अधिक सदस्य कार्य कर रहे हैं, वहां पर मातृत्व लाभ अवकाश 26 सप्ताह का प्राप्त होगा और यह अवकाश प्रसव के पूर्व 8 सप्ताह से ही दिया जाएगा। और किसी महिला के 2 बच्चे होने की स्थिति में मातृत्व लाभ 12 सप्ताह का दिया जाना जरूरी होगा। इसके अलावा अवकाश अवधि के दौरान नियोक्ता किसी महिला को घर से काम करने की अनुमति दे सकते हैं। मातृत्व अवकाश के दौरान महिला को वेतन के साथ-साथ 3000 रुपये का मातृत्व बोनस भी मिलेगा। अब इन महत्वपूर्ण अधिनियमों के अलावा कुछ अन्य अधिनियम इस प्रकार हैं। The protection of women from domestic violence act 2005, the indecent representation of women prohibition act 1986, कारखाना अधिनियम 1948 जिसमें 1976 में संशोधन भी किया गया, बागान श्रम अधिनियम 1951, माइंस एक्ट 1952, बाल विवाह निरोधक अधिनियम 1976, दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961, the suppression of immoral trafficking women and girls act 1956 जिसमें 2006 में संशोधन किया गया, और अगला है सती प्रथा रोकथाम अधिनियम 1987। ये कुछ महत्वपूर्ण अधिनियम हैं महिला सुरक्षा से संबंधित। चलिए अब इनसे ही संबंधित कुछ महत्वपूर्ण एजेंसीज की बात कर लेते हैं। इसमें पहला है राष्ट्रीय महिला आयोग, जिसे राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 के तहत इस्टेब्लिश किया गया। यह जनवरी 1992 में सांविधिक निकाय बना। अगला आता है राष्ट्रीय महिला कोष, जो ministry of women and child development के अंतर्गत सोसाइटी के रूप में 1993 में इस्टेब्लिश हुआ, जो फाइनेंशियल इंक्लूजन के चलते गरीबों और बैंकों के बीच की दूरी कम करने के लिए लघु ऋण प्रदान करने का कार्य करता है।
अगला है केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड या सेंट्रल सोशल वेलफेयर बोर्ड, जिसकी स्थापना 1953 में हुई। इसकी योजनाओं का अधिकतम हिस्सा स्वैच्छिक संगठनों द्वारा क्रियान्वित किया जाता है। बोर्ड ने देश भर में 20,000 से अधिक स्वैच्छिक संगठनों का नेटवर्क तैयार किया है। यह स्वैच्छिक संगठनों को विभिन्न कार्यक्रमों के तहत वित्तीय सहायता देता है ताकि ये स्वैच्छिक संगठन महिला शिक्षा व प्रशिक्षण, सामूहिक चेतना और जागरूकता, पारिवारिक परामर्श केंद्र, गृह जागरूकता आदि पर कार्य कर सकें। चलिए अब आगे बात करते हैं महिलाओं के लिए केंद्र और राज्यों के द्वारा चलाई जा रही योजनाओं के बारे में। इसमें पहला आता है महिला सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय नीति 2001। इस नीति का उद्देश्य महिलाओं का आधुनिकीकरण, विकास और सशक्तिकरण करना है। इसके तहत कुछ इस तरह के प्रावधान हैं। महिलाओं के पूर्ण विकास और उनकी भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए सकारात्मक आर्थिक और सामाजिक नीतियों द्वारा अनुकूल वातावरण का निर्माण करना, उनके मानवाधिकार और मौलिक स्वतंत्रता को भी सुनिश्चित करना, उन्हें राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक क्षेत्र में समान भागीदारी प्रदान करना, स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार, वेतन, सुरक्षा और व्यवसाय में उनकी समान पहुंच सुनिश्चित करना, साथ ही सामुदायिक व्यवहार और क्रियाओं में परिवर्तन लाते हुए उनकी सक्रिय भागीदारी को भी बढ़ावा देना। इसके अलावा महिला और बालिकाओं के विरुद्ध होने वाली सभी प्रकार की हिंसा और भेदभाव का अंत करना तथा नागरिक समाज, विशेषकर महिला संगठनों के साथ मजबूत साझेदारी का निर्माण करना। ये सारे प्रावधान थे महिला सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय नीति 2001 के। आगे महिला सशक्तिकरण के लिए 8 मार्च 2010 में राष्ट्रीय महिला सशक्तिकरण मिशन भी लाया गया था। अब बात करते हैं विभिन्न योजनाओं की। तो पहली योजना है राजीव गांधी योजना सबला। यह योजना 11 से 18 वर्ष की उन किशोरियों के लिए है जो विद्यालय नहीं जाती हैं। सबला योजना को 2010 में 205 जिलों में लागू किया गया। इसके दो घटक हैं। पहला पोषण कार्यक्रम, जिसमें 11 से 14 वर्ष की बच्चियों को घर ले जा सकने योग्य राशन या पका भोजन दिया जाता है और यह एक 100% केंद्र प्रायोजित योजना है। दूसरे घटक में आता है गैर पोषण कार्यक्रम, जिसमें 16 से 18 वर्ष की किशोरियों को आंगनवाड़ी केंद्र के माध्यम से व्यावसायिक शिक्षा दी जाती है, जिसमें केंद्र का 50% और राज्य या यूनियन टेरिटरीज का 50% का योगदान होता है। यह प्रावधान है सबला योजना के।
अब आगे आता है जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम, जो जून 2011 में प्रारंभ हुआ। यह सार्वजनिक स्वास्थ्य देखभाल, मुफ्त परिवहन, मुफ्त दवाई, मुफ्त जांच और मुफ्त पोषण की व्यवस्था करता है। अगली योजना है जननी सुरक्षा योजना, जो शिशु मृत्यु दर और मातृ मृत्यु दर में कमी लाने की बात करता है। अगली योजना है इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना, जिसमें दो बच्चों की माताओं को स्वास्थ्य और पोषण के लिए छह हजार रुपये की राशि नगद रूप में दी जाती है। अगली योजना है उज्ज्वला योजना, जो 2007 में प्रारंभ हुई, जो शोषण से बचाने के लिए लाई गई थी। आगे प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2016 में आती है, जिसमें निःशुल्क गैस कनेक्शन देने की बात की गई थी। इसके बाद एक महत्वपूर्ण स्कीम है स्वाधार स्कीम, जो 2001 और 2 के बीच प्रारंभ हुई, जिसमें विषम परिस्थितियों जैसे घरेलू हिंसा से प्रभावित महिलाएं, एचआईवी या एड्स से प्रभावित महिलाएं, वैश्यावृत्ति से जुड़ी हुई महिलाएं, कैदी महिलाएं, तस्करी की शिकार महिलाएं, आतंकी हिंसा से प्रभावित महिलाएं आदि विषम परिस्थितियों में जो भी महिलाएं होती हैं उन्हें स्वाधार गृहों के माध्यम से मदद प्रदान की जाती है स्वाधार स्कीम के तहत। अब आगे एक स्वयं सिद्धा स्कीम आती है, जिसके तहत महिलाओं के सामाजिक और आर्थिक सशक्तिकरण के लिए महिलाएं आत्मनिर्भर और आत्मसम्मान के साथ रहने में सक्षम हो पाती हैं। इसके अलावा स्वयं सिद्धा योजना किसी भी प्रकार के प्रादेशिक, आर्थिक और सामाजिक भेदभाव के सूक्ष्म वित्त तक पहुंच बढ़ाने और महिलाओं की प्रखंड तथा पंचायत स्तर पर भागीदारी बढ़ाने पर भी जोर देती है। यह योजना फरवरी 2001 में देश के 650 प्रखंडों में प्रारंभ की गई थी और अधिकांश राज्यों में यह योजना इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज के ढांचे द्वारा ही लागू की जाती है। तो ये सारी योजनाएं थी महिलाओं के सशक्तिकरण से संबंधित। अब आगे देश में महिलाओं की स्थिति पर पाम राजपूत समिति का गठन किया गया और समिति ने महिलाओं से संबंधित तीन महत्वपूर्ण मुद्दे बताए, जो थे महिलाओं के विरुद्ध हिंसा, घटता लिंगानुपात और महिलाओं का आर्थिक असशक्तिकरण। अब इस पाम राजपूत समिति के अलावा महिलाओं के सुरक्षा से संबंधित जस्टिस के लिए वर्मा समिति का भी गठन किया गया था, जिन्होंने अपनी रिपोर्ट में महिलाओं के खिलाफ अपराध से जुड़े कानूनों के तहत मौजूदा सजा को और सख्त किए जाने की आवश्यकता बताई थी। चलिए अब बात करते हैं राष्ट्रीय महिला नीति 2016 के बारे में। तो इस नीति के कुछ मुख्य बिंदु इस प्रकार हैं कि खाद्य सुरक्षा और पोषण सहित स्वास्थ्य के लिए पहले तो महिलाओं के प्रजनन अधिकारों पर फोकस किया गया और महिलाओं की स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को हल करने के लिए किशोरावस्था के दौरान ही पोषण, स्वच्छता, स्वास्थ्य बीमा योजना आदि शामिल की गई।
बात करें शिक्षा की तो इसके अंतर्गत किशोरावस्था वाली लड़कियों की प्राथमिक पूर्व शिक्षा पर ध्यान दिया गया है और स्कूल में उनके पंजीकरण की संख्या बढ़ाने के लिए बच्चियों के स्कूल तक सुगम्य पहुंच बनाने तथा असमानताओं को दूर करने की बात की गई है। आगे आर्थिक उपायों की बात करें तो इसके तहत महिलाओं के कौशल विकास और प्रशिक्षण की व्यवस्था की जाएगी और व्यवसाय या रोजगार में उन्हें उचित लाभ प्रदान करते हुए समान रोजगार अवसर प्रदान किए जाएंगे और महिलाओं की तकनीकी आवश्यकताओं को पूरा किया जाएगा। आगे शासन और निर्णय में महिलाओं की भूमिका बढ़ाने के लिए राजनीतिक, प्रशासनिक, लोक सेवा और कॉरपोरेट में महिलाओं की भागीदारी भी बढ़ाई जाएगी। आगे महिलाओं के विरुद्ध हिंसा को रोकने के लिए विभिन्न नियमों, कानूनों, विभिन्न गाइडलाइंस और विभिन्न अधिनियमों के तहत जो भी प्रावधान है उनका कड़ाई से पालन किया जाएगा। बात करें पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन संबंधी बातों की तो इसके तहत जलवायु परिवर्तन या प्राकृतिक आपदा के समय पलायन के समय होने वाली लैंगिक समस्याओं को दूर करने की बात की गई है। इसमें ग्रामीण घरों में महिलाओं के लिए पर्यावरण अनुकूल, नवीकरणीय, गैर पारंपरिक ऊर्जा, हरित ऊर्जा संसाधनों को प्रोत्साहित किया जाएगा। तो इन सब बातों के साथ इस नीति के तहत महिलाओं के लिए सुरक्षित साइबर स्पेस बनाना, संविधान के प्रावधानों के तहत व्यक्तिगत और पारंपरिक नियमों की समीक्षा भी करने का प्रावधान है। वैवाहिक दुष्कर्मों को अपराध की श्रेणी में रखने की भी समीक्षा की जाएगी ताकि महिलाओं के मानवाधिकार की सुरक्षा हो सके। अब राष्ट्रीय महिला नीति 2016 के अंतर्गत ही कुछ परिचालन रणनीतियाँ जाती हैं, जैसे महिलाओं की सुरक्षा के लिए वन स्टॉप केंद्र, महिला हेल्पलाइन, महिला पुलिस स्वयंसेवक, पुलिस बलों में महिलाओं के लिए आरक्षण, मोबाइल फ़ोन में पैनिक बटन के जरिए महिलाओं को सुरक्षा प्रदान करना, यातायात एवं आम स्थानों पर निगरानी प्रणाली स्थापित करना आदि आते हैं। इसके अलावा महिलाओं में उद्यमशीलता के संवर्धन के लिए इको प्रणाली बनाने में महिला ई हाट, समर्पित विषय वस्तु आधारित प्रदर्शनियों के जरिए महिलाओं में उद्यमशीलता को बढ़ावा देना, महिला उद्यमशीलता के जरिए महिलाओं को सलाह देना और साथ ही आसान और सस्ता ऋण उपलब्ध कराना, ये सारे कार्य शामिल होते हैं। आगे सभी हितधारकों के प्रशिक्षण और क्षमता निर्माण के लिए इसमें जेंडर चैंपियन पहल के जरिए युवाओं, कामगारों, महिला सरपंचों और महिला संबंधी नीतियों से जुड़े सभी अधिकारियों को शामिल किया गया है। अब आगे कार्यस्थल पर महिलाओं की सुविधा की बात करें तो कार्यस्थलों को महिलाओं के अनुकूल बनाना, कार्य अवधि को लचीला बनाना, मातृत्व अवकाश को बढ़ाना, कार्यस्थलों में बच्चों के लिए क्रेच का प्रावधान करने के जरिए महिलाओं को सुविधा प्रदान करना, ये सारे कार्य शामिल होते हैं। तो ये सारी थी कुछ परिचालन रणनीतियाँ राष्ट्रीय महिला नीति 2016 के तहत।
अब इसके विभिन्न प्रावधान और नीतियां तो देख ली हमने। अब राष्ट्रीय महिला नीति 2016 की कुछ कमियां देखते हैं। तो इस नीति में विभिन्न क्षेत्रों में महिलाओं की भूमिका परिवर्तन की बात तो की गई है, लेकिन महिलाओं के प्रति नए नजरिया का इसमें अभाव है। परंपरागत पितृसत्तात्मक या पुरुष प्रधान दृष्टिकोण में बदलाव के लिए इसमें प्रयासों का अभाव है। इसमें हिंसा से निपटने के लिए उपायों की चर्चा तो है, लेकिन परिवार और समाज में उन्हें दोयम मानने के नज़रिए को चुनौती देने की बात प्रभावी ढंग से नहीं की गई है, और यही नज़रिया यौन और अन्य शारीरिक हिंसा की जड़ होता है। तो ये सारी बातें थी राष्ट्रीय महिला नीति 2016 के बारे में, और यहीं पर महिलाओं से संबंधित हमने सारे प्रावधान, सारे तंत्र, कानून और संरचनाएं देख ली। अब बात करते हैं उन तंत्र, कानून और संरचनाओं के बारे में जो भारत में बच्चों के संरक्षण के लिए काम करते हैं। तो विश्व के 19% बच्चे भारत में निवास कर रहे हैं। यह लगभग 44 करोड़ की आबादी है, लेकिन इसमें से 40% बच्चे आज भी असुरक्षित हैं। बच्चों की असुरक्षा से संबंधित कुछ मुद्दे हैं शारीरिक और मानसिक विकास, संज्ञानात्मक और भावात्मक विकास और सामाजिक देखभाल, शिक्षा, पोषण, जीवन, स्वास्थ्य, पेयजल, पर्यावरण, आवास और न्याय से संबंधित विषय। और भारत में असुरक्षित बच्चों के अंतर्गत बेगार, दुर्व्यापार, द्रव्य सेवन और सशस्त्र संघर्ष में फंसे हुए बच्चे, प्राकृतिक आपदा से पीड़ित, कानूनी रूप से दोषी, कानूनी गवाह, बीमारी से पीड़ित और अनाथ, गरीब, बहिष्कृत, एससी, एसटी और ओबीसी के बच्चे, एड्स से पीड़ित बच्चे और कैदियों के बच्चे आदि असुरक्षित समूह में माने जाते हैं। आगे यूनिसेफ ने असुरक्षित बच्चों को शोषित, उपेक्षित और दुरुपयोग के शिकार हुए बच्चों के रूप में परिभाषित किया है। चलिए अब आगे देखते हैं कि भारत में बच्चों से संबंधित या उनकी सुरक्षा से संबंधित कौन-कौन से संवैधानिक प्रावधान हैं जो उन्हें विशेषाधिकार प्रदान करते हैं। तो आर्टिकल 14 जहां उन्हें विधि के समक्ष समानता प्रदान करता है, तो वहीं आर्टिकल 15 का क्लॉज 3 महिलाओं और बच्चों के लिए विशेष उपबंध करने का प्रावधान भी करता है। आर्टिकल 21 के अंतर्गत प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है, तो वहीं आर्टिकल 21 के क्लॉज ए के अनुसार 6 से 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार है। आगे आर्टिकल 39 का क्लॉज ई कहता है कि राज्य अपनी नीति का संचालन इस प्रकार करेगा कि सुनिश्चित रूप से पुरुष और स्त्री कर्मकारों के स्वास्थ्य और शक्ति का तथा बालकों की सुकुमार अवस्था का दुरुपयोग ना हो और आर्थिक आवश्यकता से विवश होकर नागरिकों को ऐसे रोजगार में ना जाना पड़े जो उनकी आयु या शक्ति के अनुकूल ना हो।
इसी तरह आर्टिकल 39 के क्लॉज एफ के अनुसार बालकों को स्वतंत्र और गरिमामय वातावरण में स्वस्थ विकास के अवसर और सुविधाएं दी जाएं तथा बालकों और अल्पवय व्यक्तियों को शोषण से और नैतिक तथा आर्थिक परित्याग से भी सुरक्षा मिले। आगे आर्टिकल 45 कहता है कि राज्य प्रारंभिक शैशवावस्था की देखरेख और छह माह से कम आयु के सभी बच्चों को शिक्षा प्रदान करने का प्रयास करेगा। आर्टिकल 47 के अनुसार राज्य अपने लोगों के पोषाहार स्तर और जीवन के स्तर को ऊंचा करने तथा लोक स्वास्थ्य के सुधार को अपने प्राथमिक कर्तव्यों में मानेगा। आगे आर्टिकल 51 के क्लॉज ए में हमारे मूल कर्तव्यों के अंतर्गत कोई भी माता पिता या संरक्षक 6 से 14 वर्ष के बीच की आयु के अपने बच्चे को शिक्षा प्राप्त करने के अवसर भी प्रदान करेंगे। तो ये सारे थे संवैधानिक प्रावधान जो बच्चों को सुरक्षा प्रदान करते हैं। अब आगे बात करते हैं कि बाल कल्याण और सुरक्षा से संबंधित कौन-कौन से महत्वपूर्ण अधिनियम सामने आए हैं। इसमें सबसे पहला आता है बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009। यह अधिनियम सरकारी और गैर सरकारी विद्यालयों में 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देने का अनिवार्य प्रावधान करता है। आगे इस अधिनियम में उपेक्षित बच्चों को शामिल करने के लिए 2012 में संशोधन भी किया गया था। यह अधिनियम छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के सभी प्रावधानों को लागू करने का कार्य करता है, जिसमें 6 से 16 वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा की बात की गई है। अगला अधिनियम आता है बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006। अब इसका बैकग्राउंड कुछ इस तरह है कि पहले जो बाल विवाह निषेध अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस था, उसमें परंपरागत बाल विवाह को निषिद्ध करने के लिए प्रावधान थे और आगे समय-समय पर पुरुष और महिलाओं के विवाह की आयु सीमा बढ़ाने के लिए क्रमशः उन्नीस सौ उनचास और 1978 में उसमें संशोधन भी हुए। लेकिन 1929 का यह जो कानून था, यह बाल विवाह पर रोक तो लगाता था, लेकिन ऐसे किसी भी विवाह को अवैध या अमान्य घोषित नहीं करता था। इसलिए लंबे समय से मांग चल रही थी कि इस कानून के दंड को और अधिक प्रभावी और कठोर बनाया जाए। इसी के चलते आया बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006, जिसमें प्रावधान था कि 18 वर्ष की आयु से कम उम्र में विवाह कराने पर 2 वर्ष का कारावास और 1 लाख रुपए तक का जुर्माना आरोपित किया जाएगा। अब अगला अधिनियम आता है बालकों का लैंगिक अपराधों से संरक्षण अधिनियम 2012। यह अधिनियम लैंगिक दुरुपयोग और शोषण से बालकों के संरक्षण से संबंधित प्रावधानों को और अधिक कठोर बनाने का कार्य करता है। इसके तहत 18 वर्ष से कम आयु के सभी बालकों को यौन उत्पीड़न और पोर्नोग्राफी से संरक्षण प्रदान किया जाता है। अधिनियम के तहत कठोर दंड का भी प्रावधान है, जो अपराध की गंभीरता पर निर्भर करता है।
अब आगे कुछ अन्य अधिनियम भी हैं जिनमें बालकों की सुरक्षा से संबंधित प्रावधान किए गए हैं, जो इस प्रकार हैं। जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 1986, इस अधिनियम को जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2000 के माध्यम से प्रतिस्थापित भी किया गया है। आगे इसमें 2016 में संशोधन करते हुए सभी 16 वर्ष से 18 वर्ष के बीच के किशोरों को युवक की श्रेणी में रखा गया है यदि वे किसी अति जघन्य अपराध में सम्मिलित होते हैं। आगे कुछ अधिनियम हैं। बंधुआ मजदूर व्यवस्था उन्मूलन अधिनियम 1976 या bonded labour system abolition act 1976। इसके अलावा है निःशक्त व्यक्ति अधिनियम 1995 या पर्सन विद डिसेबिलिटी एक्ट 1995 और इनके अलावा भी कारखाना अधिनियम 1948, फैक्ट्री एक्ट 1948, यह भी बच्चों की सुरक्षा से संबंधित प्रावधान करता है। चलिए अब बालकों से संबंधित कुछ एजेंसीज की बात कर लें जो उनके सुरक्षा के लिए कार्य करते हैं। तो पहला है राष्ट्रीय बाल अधिकार आयोग, जिसकी स्थापना बाल अधिकार संरक्षण अधिनियम 2005 के तहत की गई, अर्थात यह एक सांविधिक निकाय है। इसमें एक अध्यक्ष और छह सदस्य होते हैं। इसकी स्थापना 2007 में हुई थी। अब इस national commission for protection of child rights के कार्यों की बात करें तो यह किसी भी कानून या संवैधानिक प्रावधान का इस आशय में परीक्षण करता है कि उससे बालकों के अधिकारों का संरक्षण सुनिश्चित होता है या नहीं। इसके अलावा यह बाल अधिकारों से संबंधित रक्षोपायों में सुधार के संबंध में केंद्र सरकार को सुझाव भी देता है। यह बाल अधिकारों से संबंधित समझौतों और अनुबंधों का अध्ययन करता है और उनका क्रियान्वयन सुनिश्चित कराता है। साथ ही बाल अधिकारों के विषय में आचरण का मार्गदर्शन करते हुए विभिन्न तरीकों से जागरूकता भी उत्पन्न करता है। साथ ही आतंकवाद, सांप्रदायिक हिंसा, दंगे, प्राकृतिक आपदाएं, घरेलू हिंसा, एच आई वी एड्स, तस्करी, दुर्व्यवहार, प्रताड़ना और शोषण, पोर्नोग्राफी और वेश्यावृत्ति के शिकार बालकों और किशोरियों के संबंध में प्रतिकूल कारकों की जांच करना और उचित सुधारात्मक उपायों का सुझाव देना और ऐसे बाल गृहों तथा अन्वेषण गृहों की छानबीन करना जहां बालकों को हिरासत में रखा जाता है और मानवाधिकार के हनन को रोक पाने में राज्य तथा अन्य संगठनों की सफलता की जांच पड़ताल करना, इस तरह के जांच और निगरानी के ये सारे कार्य भी राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा किए जाते हैं। अब आगे बात करते हैं किशोर न्यायालय और किशोर न्याय बोर्ड के बारे में। तो किसी अपराध के दोषी अथवा अपराध के लिए हिरासत में बंद बाल अपराधी वे होते हैं जिन्हें किशोर न्याय बालकों की देखरेख और संरक्षण अधिनियम 2000 के तहत किशोर न्याय बोर्ड के समक्ष लाया गया होता है। अब इस अधिनियम और सीआरपीसी के प्रावधानों के तहत बालकों को किसी नियमित न्यायालय में नहीं ले जाया जा सकता। इसीलिए बालकों के लिए पृथक न्यायालय बनाने का उद्देश्य उन्हें दंड देना नहीं बल्कि सामाजिक विधिक पुनर्वास तथा उनका उद्धार करना होता है। अब किशोर न्याय बोर्ड में चार सदस्य होते हैं, जिसमें एक मेट्रोपॉलिटन न्यायाधीश या प्रथम श्रेणी का न्यायाधीश होता है और अन्य दो सदस्य सामाजिक कार्यकर्ता होते हैं, जिसमें से एक का महिला होना अनिवार्य है।
और अब किशोर न्यायालय को चार माह की अवधि में अपना केस का निवारण करना अनिवार्य होता है। अब अगली एजेंसी की बात करते हैं, जो है राष्ट्रीय जन सहयोग और बाल विकास संस्थान, National Institute of Public Cooperation and Child Development. यह Ministry of Women and Child Development के अंतर्गत एक ऑटोनॉमस बॉडी है, जिसकी स्थापना 1976 में हुई। यह महिला और बाल विकास मंत्रालय के सभी विषयों पर शोध क्रियाओं और प्रशिक्षण तथा प्रलेखन कार्य करने के लिए समर्पित संगठन है। यह इनके कार्यों को प्रोत्साहित करता है और सामाजिक विकास के लिए स्वैच्छिक क्रियाओं को प्रोत्साहन देना, सरकारी और स्वैच्छिक कार्यों में सामंजस्य का नजरिया विकसित करना तथा विश्व के शोध संस्थाओं, विश्वविद्यालयों और तकनीकी निकायों से संपर्क स्थापित करना आदि कार्य भी राष्ट्रीय जन सहयोग और विकास संस्थान के द्वारा किए जाते हैं। चलिए अब आगे केंद्र और राज्यों के द्वारा बच्चों के कल्याण के लिए कौन-कौन सी वेलफेयर स्कीम्स चलाई जा रही हैं, उनके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले आता है नेशनल पॉलिसी फॉर चिल्ड्रन या राष्ट्रीय बाल नीति। तो राष्ट्रीय बाल नीति 1974 में बालकों को राष्ट्र की सर्वाधिक महत्वपूर्ण परिसंपत्ति घोषित करते हुए भारत सरकार ने बाल अधिकारों के संरक्षण की बात की। और राष्ट्रीय बाल नीति 1970 ने इस तथ्य पर जोर दिया कि मानव संसाधन के विकास के लिए बच्चों से संबंधित कार्यक्रमों को राष्ट्रीय नीति में उचित स्थान मिलना चाहिए ताकि बच्चे बड़े होकर जिम्मेदार नागरिक, शारीरिक रूप से स्वस्थ, मानसिक रूप से दक्ष तथा नैतिक रूप से दक्ष और समाज में सम्मानित बन सके। और इस नीति में इस बात पर भी बल दिया गया कि सभी बच्चों को विकास के समान अवसर भी उपलब्ध कराए जाएं। आगे 9 फरवरी 2004 को अपनाए गए बच्चों के राष्ट्रीय चार्टर 2003 में यह रेखांकित किया गया था कि प्रत्येक बच्चे को एक स्वस्थ और खुशहाल बचपन प्राप्त करने का अधिकार है। अब आगे भारत सरकार ने राष्ट्रीय बाल नीति 2013 में बच्चों के संबंध में वर्तमान समस्याओं और चुनौतियों को भी ध्यान में रखते हुए अपने प्रावधान बनाए हैं। अब अगली योजना की बात करते हैं, जो है नंदघर योजना। इसे 24 जून 2015 को केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा जर्जर हुई इमारतों, पुराने पंचायत घरों और किराए के भवनों में चल रहे जितने भी आंगनवाड़ी केंद्र हैं, उनके पुनरुद्धार और नवीकरण के लिए शुरू किया गया। नंदघर योजना केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय के तत्वाधान में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल पर शुरू की गई योजना है। इसके तहत पहले चरण में निजी क्षेत्र की कंपनी वेदांता द्वारा केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय के साथ मिलकर देश भर में 4000 आंगनवाड़ी केंद्रों को नंदघर के रूप में प्रदान किया जाएगा। इससे देश भर में लगभग 4 लाख महिलाएं और बच्चे लाभान्वित होंगे। सबसे पहले देश में नंदघर योजना की शुरुआत हरियाणा के सोनीपत जिले के हसनपुर गांव से की गई और इसके पहले चरण में हरियाणा के साथ बिहार, उत्तर प्रदेश, ओडिशा, राजस्थान, गुजरात, कर्नाटक, छत्तीसगढ़ आदि राज्यों को इसमें शामिल किया गया है।
अब आगे बात करते हैं national action plan for children 2016 के बारे में। तो 2016 में प्रारंभ इस कार्य योजना में चार मुख्य घटक रखे गए थे, जो कि इसके प्रावधानों के अंतर्गत इस प्रकार हैं। पहला, स्वास्थ्य और पोषण, जिसमें स्वास्थ्य देखभाल और सार्वभौमिक टीकाकरण आता है। दूसरा है शिक्षा और विकास, जिसमें सभी बच्चों के लिए प्राथमिक स्तर तक सस्ती और सुलभ गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की व्यवस्था की जाने की बात की जाती है। अगला आता है संरक्षण और भागीदारी, जो कि बाल संरक्षण के लिए विधायी, प्रशासनिक और संस्थागत निवारण तंत्रों को मजबूत बनाने में सहयोग देने की बात करता है। अब इसके अलावा कुछ अन्य योजनाएं भी आती हैं इसमें, जैसे भारत नवजात कार्य योजना, राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम और राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम आदि। अब अगला आता है एकीकृत बाल विकास सेवा योजना या integrated child development service scheme. तो 2 अक्टूबर 1975 को प्रारंभ हुई यह योजना आज प्रारंभिक शैशवावस्था में विकास से संबंधित विश्व की सबसे बड़ी और विशिष्ट योजना है। एक तरफ यह योजना विद्यालय पूर्व शिक्षा तक बच्चों की पहुंच की भारत की चुनौती का जवाब है, तो दूसरी तरफ कुपोषण, अस्वस्थता, सीखने की घटती क्षमता और मृत्यु दर के समाधान के प्रति भारत की संवेदनशीलता को भी प्रदर्शित करती है। अब इस योजना के उद्देश्य कुछ इस प्रकार हैं कि 0 से 6 वर्ष के बच्चों के पोषणीय और स्वास्थ्य स्तर को सुधारना, बच्चों के बेहतर मनोवैज्ञानिक, शारीरिक और सामाजिक विकास के लिए आधार सुनिश्चित करना और इसके अलावा मृत्यु दर, अस्वस्थता, कुपोषण और विद्यालय छोड़ने की संख्या में कमी लाना आदि इसके उद्देश्य हैं, जिसके लिए वह बाल विकास सुनिश्चित करने के लिए विभिन्न विभागों में प्रभावी सहयोग प्राप्त करने का भी कार्य करता है। अब ये विभिन्न सेवाएं इस प्रकार देता है कि पूरक पोषण, टीकाकरण, स्वास्थ्य जांच, संदर्भित सेवाएं, विद्यालय पूर्व अनौपचारिक शिक्षा और पोषण तथा स्वास्थ्य संबंधी शिक्षा प्रदान करना आदि। अब आगे बात करते हैं राष्ट्रीय बाल कोष या नेशनल चिल्ड्रंस फंड के बारे में। तो 1890 के तहत 1 लाख रुपए की अक्षय निधि से अंतर्राष्ट्रीय बाल वर्ष 1979 में राष्ट्रीय बाल कोष एनसीएफ का गठन किया गया। अब महिला और बाल विकास मंत्रालय के राज्य मंत्री इसके प्रबंधन बोर्ड के अध्यक्ष होते हैं और सचिव इनके कार्यकारी अध्यक्ष हैं। अब राष्ट्रीय बाल कोष का उद्देश्य व्यक्तियों, संस्थाओं, निगमित घरानों तथा अन्य से धन जुटाना, प्राकृतिक आपदाओं से प्रभावित बच्चों और कठिन परिस्थितियों में रह रहे बच्चों, जनजाति तथा दूरस्थ क्षेत्रों सहित वंचित क्षेत्रों में रहने वाले बच्चों और कैदियों के बच्चों, विभिन्न दंगों, हमलों और तस्करी से प्रभावित बच्चे तथा वेश्याओं के बच्चों के लिए स्वयंसेवी एजेंसियों तथा राज्य सरकारों के मध्य से विभिन्न कार्यक्रमों को बढ़ावा देना और वित्त पोषित करना तथा विभिन्न कार्यक्रमों को क्रियान्वित करना है।
अब आगे कुछ अन्य योजनाएं हैं। बालिका समृद्धि योजना 1997, सुकन्या समृद्धि योजना 2014 और चाइल्ड लेबर कन्वर्जेंस प्रोजेक्ट आदि। तो ये सारी बातें थी बालकों या बालिकाओं के संरक्षण से संबंधित। तो इसी पॉइंट पर हमने महिलाओं और बच्चों से संबंधित जितने भी तंत्र, संस्थाएं और प्रावधान हैं सारे देख लिए। और आज का लेक्चर बस इतना ही। लेक्चर पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। अभी के लिए चलता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for listening.